Hi guys welcome back to Upcoming Chef अपना चैनल। तो केशाय तुम्ही आज हांव कोता बांगड्याचो कतलेदो। Let's go. अभी हम लोग ने ताज़ा ताज़ा बांगड़ा लिया है, उसको अच्छी तरह से धो के हम साफ़ करेंगे। फिर उसको अच्छी तरह से नमक लगाएं। नमक लगाने के बाद थोड़ा सा हल्दी डाला है, उसको भी अच्छी तरह से मिलाएंगे। उसको अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम लोग ने एक कटोरी में डाल के वो पानी गरम करने को रखा था। फिर उसमें जो बांगड़ा था वो डाला है, फिर उबलने के लिए रखा है। और ये मैंने बारीक कांदा कट किया था, वो मैं फ्राई कर रहा हूँ। फिर उसमें बारीक कट किया हुआ टमाटर डाला है। अभी हम लोग उसको भी अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। वो अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। फिर बारीक कट किया हुआ मिर्ची डाला है। फिर अदरक लहसुन का पेस्ट, आप लोग देख सकते हो मैंने कितनी क्वांटिटी में डाला है। फिर जो हम लोग ने बांगड़ा उबलने के बाद उसका कांटा निकाल के उसको अच्छी तरह से मैश किया है, फिर उसमें मिक्स किया है। उसको अच्छी तरह से मिक्स करना है, वो अच्छी तरह से रोस्ट होना है। वो जलाना मत। फिर मैंने वो सेपरेट निकाला है, उसमें मैंने एक अंडा डाला है। फिर मैंने ब्रेड क्रम्स डाले, थोड़ा धनिया डाला है और ये मैंने लाल वाला पेस्ट डाला है जो मैंने बनाया था घर में ही। फिर हम लोग इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। ये वाला पेस्ट मैंने बहुत सारे वीडियो में बोला है, आप लोग ऑन करके देख सकते हो। रेचाद मसाला, उसका अच्छी तरह से मिलाना है। फिर थोड़ा सा नमक डाला है, आपको जितना चाहिए आप डालें स्वाद अनुसार। फिर उसको भी हम लोग अच्छी तरह से मिलाएंगे। आप लोग को नहीं चाहिए तो आप लोग रेचाद मसाला मत डालेगा, आप लोग को चाहिए तो आप लोग डाल सकते हैं। फिर मैंने थोड़ा ये लिया है जो मैटर मैंने तैयार किया था, और फिर उसका छोटा-छोटा मैंने कटलेट बनाना स्टार्ट किया है। आप देख सकते हो मैं कितने अच्छे से बना रहा हूँ। आप लोग कौन सा भी शेप कर सकते हो जैसा आपको मर्ज़ी। फिर मैंने उसको रवा में डाला है। फिर रवा में मैंने उसको अच्छी तरह से कोट किया है। फिर रवा उसको अच्छी तरह से लगाने का।
आप देख सकते हो कितने अच्छे से बन गया है। अभी हम लोग इसको साइड एक प्लेट में रख देंगे। अभी हम लोग ने एक पैन गरम करने के लिए रखा है, उसमें हम लोग ने तेल डाला है। गैस हाई फ्लेम में मत रखना, स्लो फ्लेम में रखना, वरना पीछे से जल जाएगा। फिर मैंने एक एक करके जो कटलेट बनाए थे, वो मैंने उसमें डाल दिए। आप देख सकते हो मैंने दो तरह का शेप बनाया है। आप लोग आपको जैसी मर्ज़ी कौन सा भी शेप बना सकते हो। उसको अच्छी तरह से स्लो फ्लेम में पकाना है। फिर हम लोग ने उसको पलटी किया है। आप देख सकते हो कितना क्रिस्पी बना है और अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होना है। फिर मैंने उसको प्लेट में निकाला है। अभी मैंने सर्व किया है वो। आप देख सकते हो कितना अच्छे से बना है। उसका क्रिस्प आप लोग देख सकते हो। अभी मैं आपको एक तोड़ के दिखाऊँगा। आप देख सकते हो उसका फीलिंग बहुत अच्छा बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना। अभी मैं तो चला एंजॉय करने, आप लोग भी घर पे ज़रूर ट्राई करके एंजॉय करना। आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हो तो लाइक करना मत भूलना, याद से करना और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करना। और जो कोई नया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching guys, bye bye.